हेलो किसान साथियों, vet all info YouTube channel पे सभी किसान साथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Metabolite, यानी कि जो बिरबैक कंपनी का ट्रांजिशन पीरियड के लिए फीड सप्लीमेंट आता है Metabolite, उसके बारे में डिटेल से जानकारी लेकर हाजिर हैं। जानेंगे Metabolite आप अपने पशु को किन किन कंडीशन में दे सकते हैं और इसकी क्या डोज रहती है और इससे देने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं और इसकी यानी कि Metabolite के बारे में प्रॉपर जानकारी लेकर हाजिर हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले सभी किसान भाइयों को निवेदन है कि कृपया करके veterinary से संबंधित, डेयरी फार्म से संबंधित हर प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। हम दिन ब दिन जो है डेयरी फार्म से रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे दिन ब दिन लेकर आते हैं। दोस्तों, यदि जो आप स्क्रीन पे ये देख रहे हो ये Metabolite है, ये फीड सप्लीमेंट है, बिरबैक कंपनी का पाउडर फॉर्म में आता है ये Metabolite, यानी कि ट्रांजिशन पीरियड के लिए ये सप्लीमेंट आता है। यानी कि अगर आपके पशु का बयाने में एक डेढ़ माह रह गया तो आप उसको ये Metabolite है जो सप्लीमेंट है दे सकते हैं, जिससे देने से दोस्तों बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आपके पशु का जो है transition feed ब्याने में उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आती, कोई दिक्कत नहीं आती। जैसे ब्याने के बाद होने वाली प्रॉब्लम होती हैं, जैसे mastitis, metritis, milk fever, retention of placenta की प्रॉब्लम, इन सभी प्रॉब्लम का जो है ये सोल्यूशन है दोस्तों। दोस्तों कभी कभार क्या होता है कि हमारे पशु की ब्याने के बाद जेर अटक जाती है, तो उस प्रॉब्लम से भी बचने के लिए, रिटेंशन ऑफ प्लासेंटा की प्रॉब्लम से बचने के लिए ये Metabolite ये है हमारे जो veterinary डॉक्टर हैं वो रिकमेंड करते हैं, वो प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों ये सप्लीमेंट है आफ्टर पार्चुरेशन, बिफोर पार्चुरेशन दोनों ही कंडीशन में दिया जा सकता है, लेकिन इसकी जो बेस्ट रिजल्ट है वो ब्याने से एक महीना पहले आप जो दे, देते हो अपने पशु को तो इसके बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ब्याने के बाद भी दे सकते हो, लेकिन ब्याने से पहले दोगे तो आपके पशु को ये Metabolite के बहुत शानदार रिजल्ट मिलते हैं। यदि आपके पशु को ब्याने के बाद होने वाली जो बीमारी हैं उनसे छुटकारा मिल जाता है, जैसे mastitis, metritis, milk fever, retention of placenta की प्रॉब्लम और कैल्शियम की डेफिशिएंसी आ जाती है ब्याने के समय, तो उन सभी प्रॉब्लम का ये सोल्यूशन है दोस्तों। Metabolite udder की डेवलपमेंट भी करता है, प्लस प्रोडक्शन में भी इसका जो है बहुत बढ़िया रोल रहता है। दूध बढ़ाने में भी कि इसका जो Metabolite का बढ़िया रोल रहता है। दोस्तों इसके देने की बात करें, ये Metabolite का जो डिब्बा आता है इसमें चार सौ सत्तर रुपये एम आर पी होता है और इसमें पचास पचास ग्राम की बीस पुड़ियाँ होती हैं, बीस पाउच होते हैं। जो एक पाउच है, वन पाउच आपने दिन में खिलाना है इसको। इसका दोस्तों जो अगर आप बढ़िया रिजल्ट लेना चाहते हो तो ब्याने से एक मंथ, एक महीना पहले आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, रोज़ाना एक पाउच दे सकते हो और एक डब्बे का कोर्स है, आप अपने पशु को यदि करा देते हो तो इसके साथ ये जो जेर की समस्या नहीं आती है, रिटेंशन ऑफ प्लासेंटा की प्रॉब्लम है वो नहीं आती है। और अब इसके साथ दोस्तों अपने पशु की जो प्रोडक्शन है उसमें भी इजाफा होता है, यानी कि उसका दूध ब्याने के बाद दूध भी बढ़िया देता है और मस्टाइटिस, मट्राइटिस वगैरह वगैरह प्रॉब्लम से पशु का जो बचाव रहता है। दोस्तों अगर इसकी देने की तिथि है तो आप एक पाउच है जो दिन में खिला सकते हो उसको, पशु को जो उसको आप बंड वगैरह फीड वगैरह देते हो तो उसमें मिलाकर ये आप अपने पशु को खिला सकते हो। इसका दोस्तों रिजल्ट है बहुत शानदार देखने को मिलता है ब्याने से पहले, यदि आप एक महीना पहले स्टार्ट करते हो। I hope आपको Metabolite के बारे में डिटेल से जानकारी मिल गई होगी। यदि आपका कोई इस फीड सप्लीमेंट के रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।